बॉर्निंग बच्चों, आज हम सभी आपके क्लास 4-3 पीए पार्टू का चैटर 6 पढ़ेंगे स्वामी विवेका नंदा यह आपका पीए टू का लाश्ट चैटर है स्वामी विवेका नंदा स्वामी विवेका नंदा इन्होंने भारती शर्भिता और सज्टूती का प्रचार प्रशार किया था इन्होंने 1893 इस्षी में सिकागो नगर में स्वधर्म सम्मिलन में भायर देश का पितनी धीतों किया था और इनका ओजपुर भासर आज भी लोगों के दिलों में जगा बनाया हुआ है और इन्होंने अपने भासर में कहा था कि कर्म के केवल करता भी समझ कर नहीं करना चाहिए क्योंकि कर्म में फल की इच्छा नहीं होना चाहिए कर्म फलकी इच्छा नहीं होनी चाहिए और कर्म को कर्तव भी समझ कर नहीं करना चाहिए कि मेरा कर्तव भी इस कर्म करना चाहिए कर्म को कर्म समझ के करना चाहिए और इन्होंने हिंदु धर्म का पिचार पिशार किया था इनका कहना था कि सभी मनुस्य एक ही इश्वर के संतान है जिस प्रकार सभी नदिया जाकर एक जगा मिलती है उसी प्रकार सभी इश्वर के ही संतान है चलिए आप सभी अब अपने बुख को खोल लीजिए और मैं इसाथ पढ़िए और इसको समझेए श्वामी विवेका नंद युगपुरुसर्षी श्वामी विवेका नंद से जन 1863 इश्वी आपते कूलकाता नगरे अबवत युगपुरुसर्षी श्वामी विवेका नंद का जन 1863 इश्वी में कूलकाता नगर में हुआ विवेका नंद से पितु नाम विश्रुनाध दत्त आशित विवेका नंद के पिता का नाम विश्रुनाध दत्त था बाली कालादे विवेकानन्द मेहःःःः आशित सह तेजश्री बालक थे तश्य मुख मंदले अलोकिका आभा आशित उनके मुख मंदले अलोकिक आभा थी तस्य शुभाव अति विनिता आसित उनका सुभाव बहुत थी विनम्र था विनिता मिस विनम्र उनका सुभाव बहुत विनम्र था बालीकाली तस्य नाम नरेद्रनाथ आसित बच्चपन में उनका नाम नरेद्रनाथ था कालांतरी सह स्वामी राव कृष्ण परमहंस के सिश्य अबवत कुछ समय बाद वह स्वामी राव कृष्ण परमहंस के सिश्य हुए स्वामी विकानन्द संश्रित जर्मन, ग्रीग, हिप्रू, फ्रेंच, इत्यादेह, भाषाराम, ग्याता आसी स्वामी विकानन्द संश्रित जर्मन, ग्रीग, हिप्रू, फ्रेंच, इत्यादेह, इत्यादी, भाषाराम, भाषाओ के ग्याता थे अनेक महाभाग में राम्पृश्मिशन की स्थाप्णा किये गुरू आग्यानुसार एशा भारत देशे सर्वत्र भारती सव्धिताया संस्रतेश्च प्रचारम अक्रोथ गुरु के आग्यानुसार यह भारत देशे भारत देश में सर्वत्र भारती यह सभी जगा भारती सभ्यता और संस्रिती का प्रचार किये भारत देश में सरवत्र सभी जगा भारती सभ्यता या संस्रुदेश्ट भारती सभ्यता और संस्रुदी का प्रचारम क्रोथ प्रचार किये प्रचार किये गुरु आज्यानुसारेड एशा भारती से सबत्र भारती सभ्यता और सल्षृती का प्रचार किये सह 1893 तमें वर्से शिकागो नगरे आयोजिती सर्वधर्म सम्मेलने भारत देशा से प्रतिनिधित्वम अक्रोद वह 1863 इश्वी में शिकागो नगर्मे आयोजित सर्वधर्म सम्मेलन में भारत देश का प्रतिनिधित्व किये यानि भाड देश की तरब से सामेल हुए प्रतिमिधित किये स्वामी वेकानन्द से ओजपूर्णम भाष्रम सुत्वा सोतारह मंत्रमुग्धा अबन सोतारह में सुनने वाले स्वामी वेकानन्द के ओजपूर्ण भाष्र को सुनकर सोता मंत्रमुग्ध वे मंत्रमुक्द में उसी में लीन हो गए मंत्रमुक्द वे अयम श्वभाषडे अकतियत इन्होंने अपने भाषण में काया श्वभाषडे अपने भाषण में अकतियत कहा है कर्मम केवलम कर्टव्यम मत्वा कुर्यात कर्म को केवल कर्टव्यमान करो मत्वा मानकर या सोच कर कुरियात करो कर्मम केवलम पर्तव्य मत्वा कुरियात कर्म को केवल पर्तव्य मानकर मत करो कर्मे फल से इच्छा ना कुरियात कर्म में फल की इच्छा नहीं करो स्वामी वेकानन्दस से वार्याम अलोकी का प्रतिभा आसीत श्वामिर वेकानन्द से वारनयाम अलोकिका प्रतिभा आसीत यहा सोता रह आत्मियुश्मिता भवन्ति इस्म स्वामिर वेकानन्द के वारनयाम भारी में श्वामिर वेकानन्द के वारी में अलोकिक प्रतिभा थी यहां जिससे श्रोता आत्मिश्मिता बंत्रमुग्ध भवन्तिष्म हो गये थे इस्म में जहां भी इस्म लग जाता है वहां क्या हो जाता है आपका भूत कार हो जाता है थे लग जाता है तो यहां भवन्तिष्म हो जाते थे भवन्ति में होना तो भव में होना तो यहां हो इस लाइन को फिसे देखिए समाधिस्तोगोट निधन हो गया सैसामिस अचानक निधन हो गया 4 जुलाई 1902 इस जिमें इस महापुस का अचानक निधन हो गया दच्छिडे भारते कन्या कुमारी स्थाने समुद्र मध्ये निर्मिते श्वामे विवेकानन्द इस्मार को अस्ति अस्ति दच्छिड भारत में कन्या कुमारी स्थान पर समुद्र के बीच में विवेकानन्द इस्मारब निर्मित है इसको हम इस प्रकार से भी कह सकते हैं दच्छिड भारत में कन्या कुमारी स्थान में समुद्र के बीच में निर्मित विवेकानन्द इस्मारब है धन्यवाद इस प्रकार आपका यह अध्याय खत्म होता है आप सभी इसको अच्छे से पढ़िएगा और इसके अभ्यास प्रश्टों को भुग में ही फिल करिएगा कॉपी में आप सभी चैप्टर शुरू करने से पहले पिक्चर ड्रॉ कर लीजेगा उसके बाद सब्दात प्रश्णोत्तर तता हिंदी या सज्ट्री तन्वाद जो भी आपको दिया जाएगा उसको आप कॉपी में करिएगा